चाचा की मृत्यु ने मुझे बिल्कुल झकझोर दिया। एक डर भी आया कि क्या मैं मेरे माँ बाप भी मैं उनको खो दूंगा। मीरा को मेरा ऑडिशन इतना पसंद आ रहा था कि उन्होंने रोका नहीं।
बेहद ही उम्दा अदाकार मनोज बाजपेयी, जिन्होंने hindi फिल्म इतिहास में एक अलग ही नाम दर्ज कर लिया है, जब वो सीक्रेट ऑफ बुद्धा रेलिक्स के जरिए महात्मा बुद्ध के आखिरी दिनों के गूढ़ रहस्यों को आपको समझाने की कोशिश करते हैं, तो वो सब जो जटिल बातें हैं आपके दिलो दिमाग पर आसानी से छा जाती हैं। नमस्कार, मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar और इस समय मेरे साथ हैं मनोज बाजपेयी जी, जो कि होस्ट और नरेटर हैं सीक्रेट ऑफ बुद्धा रेलिक्स के, और साथ में इस सीरीज के डायरेक्टर राघव जयरथ और प्रोड्यूसर शीतल भाटिया भी हैं। कैसे हैं आप तीनों?
बहुत बढ़िया।
बहुत अच्छे।
पहले तो मनोज जी, क्योंकि ये हैट्रिक है आप लोगों की, और जब बना रहे थे ये कॉन्सेप्ट कहाँ से शुरू हुआ?
मुझे जब ये राघव और, और नीरज पांडे ने जब मेरे पास में भिजवाया था, जब मैंने पढ़ा तो सीक्रेट ऑफ सोने सोनौली जब पहली बार इन्होंने लिखा था, सोनौली के बारे में ये था कि मैं मैं उससे जो है अवेयर था, मैं जानता था उसके बारे में। तो हमने ये निर्णय लिया कि हम लोग इसको इंगेजिंग तरीके से करेंगे, कहीं भी जो है लोगों का इंटरेस्ट कम ना हो, बल्कि हम इसको जो है जितने नाटकीय ढंग से हम इसको बता सकते हैं उसको बताने की कोशिश करेंगे। तो वहाँ से हमने एक ये तय किया था और तीनों का जो मूड है, हमने तीनों का मूड अलग किया। सीक्रेट ऑफ सुनौली को ज़्यादातर हमने रहस्यमयी अंदाज से बोला, और सीक्रेट्स ऑफ कोहिनूर डायमंड्स को हमने ज़्यादा ड्रामेटिक, क्योंकि उसमें ड्रामा है बहुत ज़्यादा, तो हमने उसको उस थ्रिलर ड्रामा के अंदाज में उसको पढ़ा। और सीक्रेट्स ऑफ बुद्धा रिलिक्स के समय में ये डिसीजन लिया कि यार बुद्ध के बारे में बात कर रहे हैं तो बुद्ध के बारे में हम ज़्यादा रहस्य और आपको ड्रामा या थ्रिल की कोई ज़रूरत नहीं। बुद्ध जहाँ पहुँच चुके थे हम उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, उस मूड को पकड़ने की कोशिश करते हैं, उस अवस्था अवस्था को पकड़ने की कोशिश करते हैं।
टोनालिटी, मूड जो है उसको सेट करना, और क्योंकि महात्मा बुद्ध के बारे में बहुत सारी चीज़ें लोगों को पता है, लेकिन ये जो आखिरी दिनों की महापरिनिर्वाण की बात है, बहुत सारे जो गूढ़ रहस्य की जो बात कर रहा हूँ, उसको इस अंदाज में लेके आना कि लोगों को बहुत एंटरटेनिंग भी लगे और उस चीज़ से वो अवेयर भी हो पाएँ।
जब हम लोगों ने इकट्ठा करना शुरू किया, वो वो कहीं ना कहीं सीधा हमें बहुत सारी चीज़ें हमें खुद नहीं पता थी। एंड अब उसको कहानी बहुत लंबी हो जाती है, क्योंकि हमें ये सारी कहानी को एक साठ मिनट के दायरे में भी बतानी है, हमें उसको एक एक टाइम में बतानी है। तो कहानी तो हमें बताना चाहे तो हम दो घंटे की भी बता सकते हैं, हम नब्बे मिनट की भी बता सकते हैं। एंड उसको उस करेक्ट वे में बताना और एक एक नैरेटिव वॉइस ढूंढना पड़ता है, जिसमें सर के साथ वो हमारा कोलैबोरेशन हमेशा से रहा। एकेडमिक चीज़ को कैसे हम मज़ेदार तरीके से बताएं, क्योंकि यूथ को हमें बतानी थी ये कहानी, जो अपने इतिहास को जानते नहीं हैं अभी या जानना नहीं चाह रहे थे। तो उनसे कनेक्ट करने के लिए कहानी बहुत मज़ेदार थी एंड वो खुद ही सब जुड़ गया। बेसिकली अवशेष जो है, अवशेष ये पहली बार बने थे कि इनको अवशेष को रखना, और गौतम बुद्ध ने खुद बताया था कि किस प्रकार से इन अवशेषों को रखना चाहिए, क्या प्रक्रिया होनी चाहिए, किस चीज़ों से इनको आ, मतलब कहाँ रखना है, कहाँ नहीं रखना है। तो वो सारी चीज़ों में हमें बताने का जो तरीका था या वो चीज़ सबसे ज़्यादा हमको बाहर निकल के आई थी, रेलिक्स की कहानी या अवशेषों की कहानी।
गौतम बुद्ध के बारे में सुना है, लेकिन उनकी क्या जर्नी रही है, उनके उनके लास्ट दिनों में वो आज आज जो जगह जगह पहुँचे हुए हैं वो कैसे पहुँचे हुए हैं, क्यों पहुँचे हुए हैं, तो वो वाला जो स्टोरी है वो लोगों को पता नहीं है। सो अटेम्प्ट यही था कि uh, नौजवानों तक ये ये कहानी जाए और uh, जितना ज़्यादा आज की तारीख में वो बुद्ध को जान पाए, that will be important.
Manoj sir, आपके लिए क्या ऐसा पॉइंट था जो बहुत अट्रैक्ट किया? हालांकि बिहार की धरती से आप आते हैं और बुद्धा के स्तूप और वो सब आपके बचपने से
नहीं, काफ़ी का मतलब, लेकिन उसकी जर्नी कैसे शुरू हुई, क्या हुआ, तो मेरी नॉलेज उस मामले में उतनी पढ़ाई लिखाई इसमें नहीं थी।
मैं, मेरी रिसर्च में है कि आपका ननियो और जो नाना का गांव है वो करीब है।
वहाँ जी करीब है और स्तूप है वहाँ पे। हम बचपन में उधर खेलते थे स्तूप के पास, लेकिन हमको पता ही नहीं था कि ये स्तूप की ऐसी ऐसी महिमा है।
क्रिकेट,
और अब अब जब मैं जाता हूँ, जब भी क्रॉस करता हूँ उस एरिया को, तो अभी नेशनल आर्काइव के कंट्रोल में आ चुका है। So it's all kept very nicely, nobody is allowed to play there.
आप वो खुद से अपनी मनोज बाजपेयी अपनी अंतरात्मा से वो सवाल करते हैं बुद्ध की तरह कि ये जो जीवन है उसका लक्ष्य क्या है?
अध्यात्म की तरफ मेरा रुझान बचपन से था और हमेशा से वो इसलिए था क्योंकि चाचा की मृत्यु ने मुझे बिल्कुल झकझोर दिया, क्योंकि तब तक मैं सोच रहा था कि मेरे माँ बाप हमेशा के लिए हैं, और जब मैंने उस मृत्यु को देखा तो इसने मुझे सोचने में मजबूर कर दिया, इसने मुझे चुप कर दिया। मैं लगातार इस बारे में सोचता रहा, सवाल करता रहा कि भाई जन्म क्यों हुआ है, क्या मेरे माँ बाप सच में नहीं रहेंगे? एक डर भी आया कि क्या मैं मेरे माँ बाप भी मैं उनको खो दूंगा। तो ये एक सवाल है जो मृत्यु के साथ आता है और उस सवाल से हर कोई जूझता है। उसमें से बहुत सारे लोग वो जूझते जूझते अध्यात्म की तरफ चले जाते हैं, और जिसका जवाब मुझे कई उससे जुड़े हुए कई सारे सवाल थे, उसका मुझे उत्तर मिलना तभी शुरू हुआ जब मुझे अपने गुरु मिले, आध्यात्मिक गुरु मिले, उन उसके सारे उत्तर मिलने शुरू हुए, तब जाकर के एक जिसे कहें छोटी सी आध्यात्मिक यात्रा तभी शुरू हो पाई।
<laughs> मनोज सर, आपको पहली बार कब आपके आ, मतलब ऐसा
नहीं, जैसा शीतल ने बोला, हमारे तो टेक्स्ट बुक में था बचपन से, और उनकी अलग अलग कहानियाँ हुआ करती थी। जैसे कि आप अंगुलीमाल डाकू की कहानी बता रहे हैं, वो भी थी, और अलग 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 स्टैंडर्ड में क्लास में आ, किस पा, पांचवी में वो कहानी थी कि वो उन्होंने सबसे पहले मृत्यु को उनका मृत्यु से सामना कब हुआ, कब उन्होंने देखा, छोटे बच्चे थे वो, है ना। और उसके बाद अंगुलीमाल की कहानी जो है बाद के समय में आई। ऐसे ही बहुत सारे और कहानियाँ कहानियों के तौर पे हमारे टेक्स्ट बुक में थी।
सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट कौन सी, क्या चीज़ की आपको?
मृत्यु, जब उन्होंने मृत्यु को देखा, क्योंकि उस सवाल से मैं भी जूझ रहा था। तो मैंने आ, लेकिन वो बुद्ध थे, उनका उनकी डेस्टिनी ऐसी थी कि आ, कि उनका यौगिक जीवन की शुरुआत होने वाली थी। और हम सब बुद्ध की डेस्टिनी लेकर नहीं पैदा हुए हैं, हमारी हमारी डेस्टिनी कुछ अलग है, हमारे कर्म कुछ अलग हैं। तो हमारे आ, हमारी आध्यात्मिक यात्रा जो है बहुत ही माइल्ड तौर पे बहुत आगे शुरू होनी है, बुद्ध की वहीं से शुरू हो जानी थी। मुझे सबसे ज़्यादा टचिंग लगता है जब उनका मित्र आ, उनको नदी तक छोड़ने आता है और बुद्ध ने आ, बुद्ध ने उसको बोला कि अब तुम्हारी यात्रा यहीं पे ख़त्म होती है, अब मेरी यात्रा यहाँ से अकेले की शुरू होती है। वो मेरे लिए सबसे टचिंग पॉइंट है। एक बार बहुत ही बढ़िया किस्सा बता रहा हूँ आपको, मैं आपका समय लूँगा। तो मैं थिएटर कर रहा था।
ये वही मित्र तो नहीं है जिसका ऑडिशन आपने दिया था मीरा नायर का?
अरे वाह, बहुत अच्छी बात है, बहुत आपने बहुत आपने रिसर्च किया हुआ है।
अरे!
तो मीरा नायर बनाने वाली थी गौतम बुद्ध पे फिल्म, और वो उसमें एक ये रोल बहुत अच्छा लिखा गया था मित्र का, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, मित्र का नाम। आ, तो आ, वो जब मित्र छोड़ने आ, आता है तो ये नदी के पार उसको कहते हैं कि तुम्हारी यात्रा यहीं तक थी मेरे साथ में, अब मेरी अकेले की यात्रा होगी जीवन खत्म होने तक। और वहाँ पर उस दोस्त का जो पूरा मेल्ट डाउन होता है, जहाँ पर वो बहुत दुखी है, जहाँ पर चीखता है, चिल्लाता है दुख के मारे।
गूज़ बम्प्स आ रहे हैं मेरे को।
जी। और वो जो पल था जब थिएटर के समय मैंने उसका ऑडिशन किया था, मैंने याद करके इंग्लिश में वो फिल्म बनने वाली थी और मीरा नायर थी और ताज होटल था, अमेरिकन्स भी आए थे।
अमेरिकन्स भी आए थे।
और मुझे याद है कि मीरा को मेरा अमेरिका मीरा और कास्टिंग डायरेक्टर राइटर थे, तीनों को मेरा ऑडिशन इतना पसंद आ रहा था कि उन्होंने रोका नहीं, बाकायदा मीरा जो है मेरे साथ साथ वो मूव करती रही एज if कि वो शूटिंग चल रही है। मेरे परफॉर्मेंस को देखने के बाद पता नहीं मीरा नायर को ये बात याद है कि नहीं है, आ, मैंने याद दिलाने की कोशिश की थी उनको, लेकिन उनको उतना खास याद नहीं आया क्योंकि जाहिर सी बात है बहुत पहले के, बहुत साल हो गए।
बहुत साल हो
लेकिन मेरे दिमाग में वो ऑडिशन मेरे जीवन का जो है सबसे best, one of my best performance था। और मुझे मीरा को और मीरा के और कास्टिंग डायरेक्टर के एक्सप्रेशन को देख के, उनकी बातचीत को देख के लगा कि शायद रोल मिल जाएगा, लेकिन वो फिल्म बनी नहीं। <laughs>
बुद्ध पे ये बहुत इंटरेस्टिंग I don't know आप बोलो एनेक्डोट है कि
राघव सेट से कुछ वो क्योंकि ये ऐसी कहानी है जिसमें एनेक्डोट्स तो कमाल के होंगे, कुछ सेट से आप इंटरेस्टिंग स्टोरी बताइए।
सेट्स पे सेट पे तो हर बार इंटरेस्टिंग स्टोरीज होती है।
<laughs> ऐसे कमाल के मैं हर बार हर इनके डायरेक्टर से ये पूछता हूँ कि जब आपको ऐसा कमाल का अदाकार मिलता है तो वहाँ कहानियाँ तो बहुत होती हैं।
तो हाँ।
मैं मेर, मेरा झगड़ा सिर्फ कभी कभी जो है मेरे इनके राइटर्स होता है। ये लाइन ऐसे नहीं बोली जाएगी ऐसे बोली जाएगी।
राइट और रिसर्च के साथ भी।
रिसर्च के साथ भी।
हिस्ट्री का स्टूडेंट मैं भी हूँ।
मैं भी।
इस वाले पे नहीं था, इससे पहले वाले पे था शायद कि हम पहुँचे सेट पे और मनोज जी मेरे ख्याल से रात भर शूटिंग कर रहे थे, लंदन से आए थे।
पहले वाले तो बहुत।
लंदन से आया था।
लंदन से आए थे तो हम पहुँचे तो बोला सर सो रहे हैं, उन वो पूरी रात जागे हुए उनको थोड़ी देर सोने देते हैं उसके बाद काम शुरू करते हैं। तो एक्चुअली मतलब बहुत कंटिन्यूसली ट्रैवल करने के बाद और इनकी नींद भी पूरी नहीं हुई थी बट इन्होंने वो कैसे खड़े थे कैमरा के सामने हमें जानते हैं। तो दो दो घंटे बीच बीच में जाके सो रहे थे और फिर आगे काम कर रहे थे और हमको काम उसी दिन खत्म करना था किसी
हाँ सो रहा था हाँ।
अच्छा मनोज सर, अगर हिस्टोरिकल बायोपिक बने, आपको कौन सा किरदार ऐसा है जो बहुत ऐसा है कि उस पर काम करना चाहिए बुद्धा के अलावा?
भी हाल।
हाँ नहीं बहुत सारे हैं बहुत सारे हैं लेकिन मुझे आश्चर्य होता है कि चंद्रगुप्त पे काम क्यों नहीं होता है? क्योंकि सबसे स्वर्णिम काल था हमारे इतिहास के, कि सारे जो एम्पायर्स थे और काल थे जो जितने एज जिसको काल कहते हैं जितने भी काल थे और जितने राजाओं ने इस धरती पर राज किया है सबसे स्वर्णिम समय वही था जिस समय चाणक्य भी थे चंद्रगुप्त जैसा योद्धा भी थे और इतनी सारी लड़ाइयाँ उन्होंने जीती और और सही मायने में लोग कहते हैं कि वो उस समय ऐसा ही था जैसे कि साहित्य में बोलते हैं ना कि दूध की नदियाँ बहती थी।
सोने की चिड़िया।
सोने की चिड़िया जो इस देश को कहा गया वो उसी समय के कारण कहा गया। और मुझे आश्चर्य होता है कि चंद्रगुप्त पे उतना काम क्यों नहीं हुआ या उस पर हम सीरीज़ या कहाँ फ़िल्म क्यों नहीं बनाना चाहते।
आखिर में क्योंकि आप खुद हिस्ट्री के ग्रेजुएट रहे, बिटिया को इंटरेस्ट है हिस्ट्री में, कुछ बताते कहानी?
नहीं बहुत अच्छा है। शी वो, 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 वो उसके मार्क्स जो है बहुत सबसे ख़राब आते हैं मैथ्स में <laughs> जो कि मेरे भी आते थे। और वो हिस्ट्री में बहुत अच्छा स्कोर करती है अभी और हाल फ़िलहाल में वो वो hindi में भी बहुत अच्छा स्कोर करने लगी है। तो वो सबसे खुशी की बात
hindi बोलना शुरू किया।
आप बहुत प्राउड फील करते हैं।
शुरू किया लिखना भी मतलब वो hindi उसके टीचर बहुत खुश है उनसे।
पहले hindi बात नहीं करती थी
हाँ लेकिन बच्चों का बेसिकली हाँ मुंबई में बच्चों को मैं दोष बिल्कुल नहीं देता हूँ क्योंकि मुंबई में ज़्यादातर लोग hindi में बात नहीं करते पेरेंट्स भी नहीं बात करते बच्चे भी बात नहीं करते टीचर्स भी बात नहीं करते।
बट वो आजकल अपब्रिंगिंग वैसी है।
इंग्लिश मीडियम स्कूल का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि हम वहाँ पे लोकल लैंग्वेज पे ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते।